नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, आइए आज हम सभी जानते हैं एक बेहद ही महत्वपूर्ण टॉपिक के बारे में, जिससे कि आप अपने जीवन की सारी परेशानियों को दूर भगा सकते हैं। जी हाँ, ये एक टोटका है जिसको अपनाने के बाद आप अपने जीवन की परेशानियों को दूर भगा सकते हैं। बहुत सारे लोगों को टोटकों पर बिलीव होता है, बहुत सारे लोगों को नहीं होता है। तो बहुत सारे लोगों को जिनको बिलीव होता है उन्हें फ़ायदा होना कई टाइप में हो जाता है और हो भी जाना चाहिए, और जिन्हें बिलीव ही नहीं होगा उन्हें फ़ायदा भी नहीं हो सकता है। अब आप कहेंगे कि जब टोटका है तो उसको कर दिया तो बिलीव और नहीं बिलीव का क्या रीज़न हो सकता है कि जिसको बिलीव है उसे हो जाएगा और जिसे बिलीव नहीं है उसे नहीं होगा। इसमें सबसे पहले तो पॉजिटिविटी झलकती है। आप साइंटिफिक रूप से जाएँ तो लगता है अगर आप कोई कार्य करना चाहते हैं उसके लिए कुछ और तरीके भी अपना लेते हैं, यानी कि अपने आप को अपने मन को विश्वास देने के लिए। हाँ, अगर आप शत प्रतिशत मन लगा करके काम करते हैं तब तो सफलता मिलनी ही मिलनी है, लेकिन कई बार हमें प्रेरणा की ज़रूरत होती है। उसी में से ये एक कड़ी है कि हमें फेथ हो जाता है। अगर हम मान लीजिए इस टोटके को अपनाते हैं तो इस वजह से हमारे मन में एक विश्वास उत्पन्न होता है कि हाँ, मैं इस कार्य को कर सकता हूँ। ठीक उसी तरीके से जैसे हम कई बार मुसीबत में फंसते हैं तो हमारे दोस्त ज़रूरी नहीं कि वो मुसीबत को खुद ले लेंगे अपने सर पर, लेकिन उनका इतना कहना ही कि चल मैं हूँ ना यार, बहुत हो जाता है हमारे लिए। ठीक वैसे ही ये सिचुएशंस भी होती हैं। तो इसीलिए जो बिलीव करते हैं वो क्या होगा कि उस काम को पॉजिटिव ढंग से करना स्टार्ट करेंगे। किसी कार्य को पूरा करने के लिए कोई टोटका किए, इसके बाद वो क्या करेंगे, उस काम को करेंगे, क्योंकि वो करना चाहते हैं तभी तो उन्होंने दूसरा कार्य भी किया उसके लिए, तो वो करना चाहते हैं एक्चुअली, और करेंगे तो किसी भी कार्य में हम सफल होंगे। ठीक, अब उल्टा आ जाइए, जो बिलीव नहीं कर सकते यानी कि वो करेंगे भी नहीं, तो अपने काम को अगर वो करेंगे तो न बिलीव करने से भी कोई दिक्कत नहीं है, फिर वो सक्सेस हो जाएंगे। लेकिन ये एक निगेटिविटी को दर्शाता है कि जब आप किसी कार्य को नहीं कर रहे हैं, यानी कि आपके अंदर निगेटिविटी है। आप अगर अंदर मान के बैठे हैं कि मेरे से ये काम होगा ही नहीं, चलो करके देख लेता हूँ होता है या नहीं होता है, तो जब इस एटीट्यूड के साथ किसी कार्य को करेंगे तो आप कितने परसेंट की उम्मीद करते हैं कि आप सक्सेस होंगे उस कार्य में। इसीलिए आप जो भी आपको एलिमेंट्स चाहिए, जो भी ज़रूरतें हैं आपकी, उसकी पूरी कीजिए और पूर्ण लगन के साथ, पूर्ण मेहनत के साथ किसी भी कार्य को कीजिए, आपको सफलता से कोई भी दूर नहीं रख सकता है। जी हाँ, तो अब आइए आज के टोटके को जानते हैं हम सभी। जिन्हें बिलीव होगा उनको फ़ायदा हो सकता है, जिन्हें नहीं होगा वो भी अपना कार्य कर ही रहे हैं, उनको भी फ़ायदा होगा, बिकॉज वो अगर हार्ड वर्क करने वाले होंगे तो उनको फ़ायदा होगा ही। ये टोटका है एक रुपये के सिक्के का। आपको क्या करना है, एक रुपये का सिक्का लेकर के नहा धो करके बढ़िया से फ्रेश होकर के और लक्ष्मी जी के सामने रख देना है और ओम श्रीं श्रियाय नमः, ओम श्रीं श्रियाय नमः इस मंत्र का 21 बार या 51 बार या 101 बार, आपके पास जितना वक्त हो इसमें से उतनी देर इस मंत्र को जाप लीजिए। इसके बाद इस सिक्के को आपको दाहिने हाथ की मुट्ठी में लेना है और लक्ष्मी जी के सामने आपको इससे पहले ही घी का दिया जला करके रखना है। जब ये मंत्र का उच्चारण आप कर रहे हो उस पर से तीन बार वार लेना है इस सिक्के को और फिर इसको ले जा करके आपको किसी को भी दान कर देना है, यानी कि कहीं भी आपको जो ज़रूरतमंद दिखे उसको इस सिक्के को दे दीजिए। इस सिक्के के जैसे जैसे प्रसार होते जाएंगे, यानी कि जैसे जैसे एक हाथ से दूसरे हाथ में ये जाएगा, वैसे वैसे आपको इसका यश मिलता जाएगा, लाभ मिलता जाएगा। आप अपने काम पर लग जाइए। मुख्य बात जो है वो आपका कार्य है। अगर आप अपने कार्य को फोकस के साथ करते हैं, पूर्ण लगन के साथ करते हैं, तो अगर टोटका नहीं भी करेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा फर्क लाइफ में नहीं पड़ना है। हाँ, ये एक विश्वास है, संतुष्टि है, क्योंकि आपका लगन को ये दर्शाता है कि आप उस कार्य को करने के लिए दृढ़ रूप से प्रतिज्ञा कर चुके हैं, तभी आप आदर्श वर्क भी करते हैं। और जब उस कार्य को आप प्रतिज्ञा के साथ करेंगे तो सफल होगा ही, चाहे थोड़ा टाइम लगे। तो ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ते हैं एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।